Hello everyone, welcome to it's unique class. So आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं CTET दिसंबर 2021 के क्वेश्चन पेपर को, जो कि ऑनलाइन मोड में कंडक्ट हुआ था। सो, यहाँ हमने लिया है 16 दिसंबर 2021 के क्वेश्चन पेपर को, जिसमें हम सॉल्व करेंगे हिंदी पैडागॉजी के क्वेश्चंस। इससे पहले हमने CDP, mathematics and EVS के सेक्शन को सॉल्व किया है। सो आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा या फिर चैनल पर आप प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं हम हिंदी पैडागॉजी के क्वेश्चंस को। ओके, तो सबसे पहले समझ लीजिए कि हिंदी पैडागॉजी के आपके आते हैं 15 क्वेश्चन। तो इस वीडियो में हम देखेंगे 15 क्वेश्चन को। तो स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन यानी कि 106 क्वेश्चन नंबर से। तो पहला क्वेश्चन है, भाषा की अध्यापक पुस्तिकाओं में पहेलियों और वर्ग पहेलियों को शामिल करना। तो जो पाठ्य पुस्तिकाएँ होती हैं भाषा की, हिंदी भाषा की, तो उसमें पहेलियाँ होती हैं, वर्ग पहेलियाँ होती हैं, उनका उद्देश्य क्या होता है? तो पहला ऑप्शन है, विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन योग्यता का विकास करता है, या फिर विद्यार्थियों में प्रवाहपूर्ण संप्रेषण की योग्यता विकसित करता है, या फिर उन्हें कुछ आनंददायक घटकों के साथ पाठ्य पुस्तक को समझने में सहायता करता है, या फिर कक्षा कक्षा का परिवेश जीवंत एवं मित्रवत बनाता है। तो देखिए, इस तरह का जो पहेलियाँ या फिर वर्ग पहेलियाँ इंक्लूड की जाती हैं बुक्स में, ये एक्चुअल में क्या इंक्रीज़ करता है, बच्चों के कॉग्निटिव थिंकिंग को इंक्रीज़ करता है, यानी कि समालोचनात्मक चिंतन को इंक्रीज़ करता है। तो देखिए, आपका जो ऑप्शन नंबर वन होगा वो करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 107। तो 107 में है, आपकी कक्षा में एक दृष्टिबाधित विद्यार्थी है, एक भाषा शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? तो पहला ऑप्शन है, उस बालक के साथ सहानुभूति भरा व्यवहार करेंगे, या फिर बालक को अन्य बच्चों की तुलना में निम्न स्तर के निष्पादन की छूट देंगे, या फिर नियमित कक्षा कार्य में उसकी मदद करेंगे और उसके साथियों को मदद करने के लिए कहेंगे, या फोर्थ ऑप्शन है, उस बालक के साथ सामान्य व्यवहार करेंगे और तथा उसे श्रव्य सामग्री के द्वारा सहायता करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल बेस्ट है कि आप उस बच्चे के साथ भी क्या एक सामान्य व्यवहार करेंगे और उसे श्रव्य सामग्री द्वारा सहायता करेंगे। तो फोर्थ ऑप्शन सही है, यानी कि नंबर फोर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 108। तो 108 है, प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों के आकलन के दौरान एक भाषा शिक्षक का मुख्य रूप से निम्नलिखित में से एक पर ध्यान देना चाहिए। तो किस चीज़ पर ध्यान देना चाहिए जब आप आकलन कर रहे होते हैं? तो पहला ऑप्शन है औपचारिक साप्ताहिक परीक्षा और उसे प्रगति पत्र पर दर्ज करना, या फिर दूसरा, एक अवधि में, एक अवधि के अंत में परीक्षा लेना जो उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण घोषित करने में सहायता करे। या फिर तीसरा है, शिक्षार्थियों के निष्पादन के बारे में विविध तरीकों से जानकारी एकत्रित करना और उसे शिक्षार्थियों एवं उनके माता-पिता के साथ साझा करना। या चौथा, भाषा के अभ्यास में वृद्धि तथा विविधता लाने हेतु प्रतिदिन कक्षा कक्षा कार्य एवं गृह कार्य के रूप में दत्त कार्य देना। तो देखिए, आकलन में यहाँ पर जब आप आकलन की बात करते हैं तो एक चीज़ ध्यान दीजिए कि आप हमेशा विविध तरीके यानी कि अलग-अलग तरीकों का इस्तेमाल करेंगे और आप जो चीज़ भी करते हैं, जिस भी तरह का आकलन करते हैं, तो वो शिक्षार्थी और उनके माता-पिता के साथ ज़रूर से साझा करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपका बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 109। तो 109 है,
निम्नलिखित में से कौन सा रंगीन चित्रों एवं बड़े अक्षरों में मुद्रित बड़ी पुस्तक के उपयोग के बारे में सही नहीं है? तो जो बुक्स जिनमें रंगीन चित्र बने होते हैं और बड़े बड़े अक्षरों में दिया जाता है, तो आपको बताना है इनमें से इसके लिए कौन सा सही नहीं है। तो पहला है, यह एक ऐसा सृजनात्मक एवं कलात्मक अधिगम वातावरण प्रदान करती है जिसमें बच्चे अधिक प्रतिक्रिया देते हैं। तो बिल्कुल सही, इस तरह की बुक्स बच्चों के लिए सृजनात्मक एवं कलात्मक अधिगम वातावरण प्रदान करते हैं। तो आपका पहला ऑप्शन तो सही होगा। तो आपको यहाँ बताना था कौन सा सही नहीं है। दूसरा देखिए, यह एक ऐसा बाल केंद्रित वातावरण प्रदान करती है जिसमें अमूर्त संकल्पनाएं पठन सामग्री चित्रों द्वारा सांकेतिक रूप से दर्शाई जाती है। तो बिल्कुल सही है, चाइल्ड सेंट्रिक आपका इन्वायरमेंट प्रदान करता है। तो आपका ऑप्शन नंबर टू भी करेक्ट हो जाएगा। तीसरा देखिए, ये साक्षरता अभ्यास के साथ साथ भाषा अर्जन के लिए भाषा अर्जन के लिए संदर्भ प्रदान करती है। तो यानी कि लैंग्वेज एक्वायर करने के लिए भी एक तरह से यूज़फुल होता है। तो बिल्कुल सही, ये भी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, यह पाठ्यक्रम की पुस्तकों से अच्छी हैं तथा कक्षावार पाठक या विद्यार्थियों के रूप में पाठ से जुड़े अभ्यासों से मुक्त करती हैं। यानी कि जो पाठ्यक्रम में पुस्तकें दी जाती हैं उससे बेटर हैं ये बुक्स और ये अभ्यास से बचने के लिए काफ़ी सही है। तो देखिए, ये आपका रीज़न तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर फोर ही इसके संदर्भ में गलत है। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, सही ऑप्शन, क्योंकि आपसे पूछा था कौन सा सही नहीं है। ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 110। तो 110 है, बच्चे एक या एक से अधिक भाषाओं के ज्ञान के साथ विद्यालय में आते हैं। एक से अधिक भाषाओं का ज्ञान बच्चों को सहायता करता है। तो एक से अधिक भाषाएँ जब बच्चे जानते हैं तो उनको किस चीज़ में सहायता करता है? अन्य भाषाओं एवं नए भाषाओं को आसानी से सीखने में, या फिर राष्ट्र के रीति रिवाजों एवं अन्य संस्कृतियों को समझने में, या फिर अन्य विद्यार्थी अन्य विद्यार्थियों के साथ न जुड़ने तथा संवेदनशील होने में, या फिर अधिक अंक प्राप्त करने के लिए उन भाषाओं की लिपि सीखने में। तो यहाँ पे अधिक अंक प्राप्त करने वाला तो ऑप्शन नहीं होगा। और दूसरा यहाँ पर जो तीसरे ऑप्शन में दिया गया है कि बच्चों के साथ न जुड़ने में ये चीज़ हेल्पफुल होती है, तो नहीं जुड़ने में नहीं होगा यहाँ पे। और जो राष्ट्र के रीति रिवाजों और संस्कृति को समझने में भी इसका आंसर नहीं होगा। मेन क्या आंसर होगा कि ये जो भाषाएँ एक से अधिक जो जानते हैं बच्चे, तो उनको अलग-अलग भाषा सीखने में आसानी होती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा आपका। ओके, तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 111। कक्षा तीन के विद्यार्थी की कॉपी को देखते समय भाषा की शिक्षिका ने कुछ त्रुटियाँ देखी और महसूस किया कि त्रुटियाँ यानी कि गलतियाँ देखी और क्या महसूस किया, बच्चे लापरवाह हैं इसलिए वे त्रुटियाँ करते हैं, या फिर दूसरा ऑप्शन बच्चे त्रुटियाँ करते हैं एवं दोहरा रहे हैं क्योंकि इसके लिए वे उन्हें दंड नहीं दे रही है, या चौथा बच्चों की त्रुटियाँ स्वाभाविक हैं और उनके अधिगम की संकेतक हैं, या फिर चौथा एक शिक्षिका के रूप में उससे इस प्रकार की त्रुटियों पर ध्यान नहीं देना चाहिए क्योंकि यह त्रुटियाँ अधिगम के लिए महत्व नहीं रखती हैं। तो देखिए जो बच्चे गलतियाँ करते हैं वह एक तरह से उनके लर्निंग का ही पार्ट होता है, ठीक है, यानी कि अधिगम का ही पार्ट होता है। तो इससे वो क्या महसूस कर सकती है, तीसरा वाला ऑप्शन कि बच्चे त्रुटियाँ तो करते हैं तो इससे क्या सीखते हैं, ये लर्निंग यानी कि कुछ नया सीखते हैं। ओके, तो अधिगम का ही हिस्सा है, तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 112। वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे साथियों के साथ सामाजिक अंतःक्रिया से सीखते हैं एक भाषा शिक्षक के रूप में। तो देखिए वाइगोत्स्की की सोशल लर्निंग थ्योरी है और उसमें वो बताते हैं कि बच्चे अंतःक्रिया यानी कि सामाजिक अंतःक्रिया के साथ ही सीखते हैं। तो उसके संदर्भ में कौन सा सही है आपको बताना है। पहला है अपने पाठ्य की इस तरह से योजना बनाएँ कि वे कक्षा में अकेले बैठें और कक्षा में अंतःक्रिया एवं बातचीत के बिना कार्य करें। तो देखिए अकेले बैठने की बात यहाँ पर बिल्कुल हो ही नहीं सकती, हमेशा सोशलाइजेशन वाली बात जहाँ पर आएगी वहीं यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा।
दूसरा देखिए, ऐसी पाठ्य योजना बनाएं जिसमें अंतःक्रिया से बचने के लिए खेल और चर्चा शामिल न की जाए। तो न की जाए ये भी आपका गलत हो जाएगा। कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए प्रोत्साहन, पुरस्कार एवं दंड का प्रयोग करें, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। और चौथा है, जोड़े एवं समूह कार्य के लिए योजना बनाएं ताकि वे साथियों के साथ अंतःक्रिया कर सकें। तो बिल्कुल सही, जब साथियों के साथ अंतःक्रिया यानी कि इंटरैक्शन कर पाएंगे तो ही ये वाइगोत्स्की के अनुसार सही होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे सही हो जाएगा, जब बच्चे सोशली सीख रहे हैं चीज़ों को। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं 113। तो 113 है, निम्नलिखित में से कौन सा तरीका भाषा शिक्षक के द्वारा अपनाया जाना चाहिए? तो कौन सा तरीका अपनाया जाना चाहिए? पहला, धारा प्रवाह बोलने वाले विद्यार्थियों को कक्षा के अनुकरणीय विद्यार्थी के रूप में स्वीकारना चाहिए, ठीक। या फिर दूसरा, कक्षा हेतु कुछ कठोर नियम बनाना तथा सुनिश्चित करना कि उनकी कड़ाई से पालन होना चाहिए। या फिर तीसरा, यह सुनिश्चित करना कि उसकी कक्षा में सभी विद्यार्थी महसूस करें कि उन्हें स्वीकृति एवं महत्व दिया जा रहा है, चाहे वे किसी भी भाषा, सामाजिक एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से संबंध रखते हों। या फिर चौथा, यह सुनिश्चित करना कि भाषा की कक्षा में सुविधा वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों को कठिन परिश्रम करना पड़ रहा है या करना है। तो देखिए यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा कि आप जब क्या करें, भाषा शिक्षक हैं तो आपको ये चीज़ ध्यान देनी चाहिए कि आपके कक्षा में सभी विद्यार्थी क्या महसूस करें, इक्वल महसूस करें, ठीक है। चाहे वो किसी भी भाषा को बोलते हैं, किसी भी समाज से आते हैं, किसी भी संस्कृति से आते हैं, तो उनको एक तरह का वातावरण मिलना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं 114। तो 114 है, भारतीय कक्षाएं बहुभाषी कक्षाएं होती हैं। बहुभाषिकता के इस संदर्भ को ध्यान में रखते हुए प्राथमिक स्तर पर बहुभाषी कक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्वाधिक उपयुक्त है? तो बहुभाषिकता वाले क्लासेस यानी कि कक्षाएं होती हैं, तो आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। तो पहला है, शिक्षक को शिक्षार्थी की भाषा को नज़रअंदाज करते हुए विद्यालय की भाषा पर ध्यान देना चाहिए, यानी कि शिक्षार्थी की भाषा को नज़रअंदाज कर दें तो नज़रअंदाज तो नहीं करना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर वन करेक्ट आपका नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका ऑप्शन टू, घर की भाषा या मातृभाषा घर पर बोलनी चाहिए न कि विद्यालय में। तो विद्यालय में नहीं बोलना चाहिए, ये आप नहीं बोल सकते, यानी कि ये कहना गलत हो जाएगा। ओके, देखते हैं तीसरा, भारत में एकल भाषी विद्यालय होने चाहिए तथा शिक्षार्थियों को उनकी भाषा की प्राथमिकताओं के अनुसार प्रवेश देना चाहिए, यानी कि अलग भाषा के अनुसार ही विद्यालय बनानी चाहिए और बच्चों को उसमें ही दाखिला लेना चाहिए, तो ये भी गलत है। नेक्स्ट देखिए ऑप्शन नंबर फोर, शिक्षक शिक्षार्थियों को उनकी स्वयं की भाषा में संप्रेषण करने एवं अभिव्यक्ति हेतु प्रोत्साहित करें तथा उनके विचारों को सम्मान दें, चाहे वो किसी भी भाषा को बोलें, वो अपने आप को अभिव्यक्त करते हैं तो उनके विचारों को बिल्कुल सम्मान मिलना चाहिए और आपको उनको सम्मान देना चाहिए, यानी कि आपको सभी भाषाओं का स्वागत करना चाहिए, ठीक है। एक तरह से इंक्लूसिव एजुकेशन, ठीक है, इसी को बोला जाता है। ओके, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 115। भाषा शिक्षक ऐसा कार्य दें जो जोड़े समूह में किया जा सके, क्योंकि, तो इससे क्या फ़ायदा होगा? तो देखिए पहला ऑप्शन है, जब बच्चे एक साथ कार्य करेंगे तो वे अपना कार्य शीघ्र समाप्त करने में सक्षम होंगे, तो ये कोई करेक्ट रीज़न नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए, इससे शिक्षक का कार्य कम होता है और क्योंकि, और क्योंकि समूह अवलोकन की तुलना में प्रत्येक बच्चे पर व्यक्तिगत ध्यान देना कठिन है, तो ये भी आपका गलत आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इस प्रकार के अर्थपूर्ण कार्यों में बच्चे एक दूसरे की सहायता करते हैं एवं सीखते हैं, तो बिल्कुल सही, एक दूसरे की सहायता भी करते हैं और सीखते हैं जब उन्हें जोड़े में कार्य करने को मिलता है या फिर समूह में मिलता है। ऑप्शन फोर भी देखते हैं यहाँ पर, यह उनके बीच अधिक अंक प्राप्त करने की प्रतियोगिता को बढ़ावा देता है। तो अधिक अंक प्राप्त करने की प्रतियोगिता, जब भी आप प्रतियोगिता की बात देखें ना तो वो ऑटोमेटिक ही गलत कर दें, ठीक है, वो निगेटिव आंसर कहलाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री आपका ज़्यादा करेक्ट हो जाएगा, यानी कि बच्चे जब समूह में सीखते हैं तो वो सहायता भी करते हैं एक दूसरे की और दूसरे से सीखना, सीख भी जाते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे ज़्यादा करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 116, एक अध्यापक को अपनी कक्षा में इस बात पर ध्यान जाता है कि एक बच्चा को, एक बच्चे को भाषा पढ़ने एवं समझने में कठिनाई हो रही है, ठीक है, तो यह डैश को, डैश का लक्षण हो सकता है। तो भाषा पढ़ने और समझने में जब कठिनाई होती है तो ये किस चीज़ का लक्षण है? तो पहला देखिए डिस्कैलकुला यानी कि गणना में अक्षमता, डिसग्राफिया यानी कि लिखने में अक्षमता, डिस्प्रेक्सिया यानी कि प्रयोग या अभ्यास करने में अक्षमता, या फिर डिसलेक्सिया यानी कि पढ़ने में अक्षमता। तो देखिए जब भी पढ़ने और समझने में अक्षमता होती है यानी कि कठिनाई होती है तो इसको हम लोग बोलते हैं डिसलेक्सिया। यहाँ पे साफ-साफ लिखा है पढ़ने में अक्षमता, लेकिन कई बार ये चीज़ नहीं लिखी होती है, सिर्फ डिसलेक्सिया लिखा होता है, तो भी आप समझिए इसका आंसर नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 117। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राथमिक स्तर पर आकलन करने के संदर्भ में सही है? तो प्राथमिक स्तर पर जब आप आकलन करते हैं तो इसके संदर्भ में कौन सा सही है? आकलन प्रत्येक सत्र के अंत में करना चाहिए या फिर आकलन राज्य आधारित प्रक्रिया होनी चाहिए तथा राज्य द्वारा पूरे राज्य में एक साथ ही आयोजित करनी चाहिए, या फिर आकलन विद्यालय आधारित होनी चाहिए और शिक्षा, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के साथ समावेशित होनी चाहिए, या चौथा आकलन वर्ष में एक बार आयोजित करना चाहिए।
तो देखिए, आकलन एक बार आयोजित करना तो ये गलत है, आपको हमेशा छोटे छोटे इंटरवल पे बच्चों का आकलन करना चाहिए, ठीक है। यानी कि ये भी आपका गलत हो जाएगा, यानी जो कि अंत में बोला जा रहा है, ठीक, क्योंकि आप एक तरह से बीच में भी करते हैं, यानी कि जिसको हम फॉर्मेटिव असेसमेंट बोलते हैं, ओके। यहाँ पर दिया गया है कि राज्य पर आधारित होना चाहिए, तो ये भी सही ऑप्शन नहीं है। मेन आपका जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, जो कि विद्यालय पर आधारित होगा और टीचिंग लर्निंग प्रोसेस भी उसमें इंक्लूड किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही हो जाएगा, ओके। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 118, निम्नलिखित में से आप किसे भाषा की कक्षा हेतु प्रमाणिक सामग्री के रूप में स्वीकार करते हैं? प्रमाणिक सामग्री के रूप में पाठ्यपुस्तक, कार्यपुस्तक, समाचार पत्र, पूरक पुस्तिका। तो देखिए जो चीज़ें आप स्कूल बैग में देखते हैं बच्चों के, उस चीज़ को बताना है। तो देखिए यहाँ पे प्रमाणिक सामग्री में आपका पाठ्य पुस्तक भी आ जाएगा, कार्य पुस्तिका भी आ जाएगा, यानी कि जो टेक्स्ट बुक होते हैं और जो आपके वर्क बुक होते हैं वो दोनों ही आ जाएंगे। तो यहाँ पे दोनों ही आंसर को बिल्कुल करेक्ट माना गया है। एंड एग्ज़ाम में जिन भी स्टूडेंट ने इन दोनों में से किसी एक को भी लगाया था उनको पूरे पूरे नंबर मिले थे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे दो ऑप्शन सही हो जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 119, कक्षा पाँच की एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों से कहती है कि आप इस सत्र के इस सत्र में किए गए अपने काम जैसे अपनी ड्राइंग, कविताएं, कहानियां, वर्कशीट और अन्य सामग्री एक विशिष्ट फोल्डर में रखें। विद्यार्थियों के इस फोल्डर को डैश कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? स्वयं के रिपोर्ट लिखना, उपाख्यानात्मक दस्तावेज यानी कि एनेक्डोटल रिकॉर्ड, या फिर पोर्टफोलियो, या फिर अवलोकन एवं संकलन। तो देखिए इसको हम लोग कहते हैं पोर्टफोलियो, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हो सके अगर आपको ये लिखना है तो लिख लीजिए, ये आपके डेफिनेशन का भी काम करेगा कि पोर्टफोलियो किसे कहा जाता है, ठीक है। तो आप इसे नोट भी कर सकते हैं। तो यहाँ ऑप्शन नंबर थ्री आपका करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 120 और ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। तो देखिए 120 है, आप विश्वास करते हैं कि मानव भाषा अर्जित करने की क्षमता के साथ ही जन्म लेता है। भाषा अर्जित करने यानी कि लैंग्वेज एक्वायर करने की एबिलिटी के साथ ही जन्म लेता है, ठीक है। आपका विश्वास निम्नलिखित में से किस धारणा या सिद्धांत से मेल खाता है? तो सक्रिय अनुकूलन से, सहज ज्ञानवाद से, या फिर भाषा अर्जन उपकरण से, या फिर पुनर्बलन से। तो ये जो सिद्धांत है आपका मेल खाता है सहज ज्ञानवाद से, ओके। तो आंसर नंबर टू आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ओके। तो देखिए यहाँ पर हमने सॉल्व किया हिंदी पेडागॉजी के 15 क्वेश्चंस को। और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे इंग्लिश पेडागॉजी के 15 क्वेश्चन को। इसी के साथ साथ आपका 16 दिसंबर वाला पेपर हो जाएगा फिनिश। और इसके बाद हम नेक्स्ट जो भी डेट को, जो, जो भी शिफ्ट को पेपर कंडक्ट किया गया था उसे भी सॉल्व करेंगे। तो जिन भी स्टूडेंट ने सीडीपी का सेक्शन नहीं देखा है, मैथ्स का सेक्शन नहीं देखा है, तो आप बेशक देख लीजिए। ईवीएस का भी आपको सॉल्व करा दिया गया है, तो आप देख लीजिए। एंड, uh, अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। टिल then आप अपनी तैयारी करते रहिए, अपना ख्याल रखिए। तो मिलते हैं, बाय बाय।